संजीवनी अस्पताल, बाल एवं शिशु रोग, general surgery, plastic surgery, neuro surgery, नेत्र रोग, फिजियोथेरेपी, स्त्री एवं प्रसूति रोग, हृदय एवं शुगर रोग, हड्डी एवं जोड़ रोग, कार्डियोलॉजी, दंत रोग, इमरजेंसी चिकित्सक सुविधाओं में एक भरोसेमंद नाम है। ICU, NICU, cath lab, hair transplant, private कमरे, urology, CT scan, laparoscopy, accident, trauma, heart attack, जले का इलाज, डायलिसिस की सुविधाएं उपलब्ध हैं। सभी मरीजों को खाना फ्री दिया जाता है। आयुष्मान भारत हरियाणा सरकार और रिटायर्ड फौजी भाइयों के इलाज, इंश्योरेंस और टीपीए पैनल पर सभी सुविधाएं उपलब्ध। पूछताछ mobile number seven zero two seven five triple six nine one.
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं डबवाली में, डबवाली गांव में इस वक्त मैं मौजूद हूं और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि भारत माला प्रोजेक्ट है नेशनल हाईवे का, उसका विरोध जो है किसान लंबे समय से कर रहे हैं और कल जो है तीन किसान हैं वो जलघर की टंकी पे चढ़ गए हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ तस्वीरें और नीचे किसानों का धरना चल रहा है और इस बीच जो है प्रशासनिक अधिकारियों का मान मुनुहार भी चल रहा है, बातचीत का दौर है वो जारी है। लेकिन क्या पूरा मामला है यहाँ पे, क्योंकि लंबे समय से ये जो नौ गांव हैं जिनकी ज़मीन है वो अधिग्रहण इस जो अमृतसर से जामनगर जो हाईवे बन रहा है उसमें आ रही है। और क्या मांगे हैं, हमारे साथ दयाराम उलानिया है चौटाला से, जो लंबे समय से इस हाईवे को लेकर के संघर्ष कर रहे हैं ताकि किसानों को जो है पूरा मुआवजा अवार्ड जो है वो मिले। और दयाराम जी, क्या अब जो है मामला जिस तरह से किसानों के साथ जो है प्रशासनिक अधिकारियों ने, एनएचआई ने जो ज़बरदस्ती की, दो दिन पहले जो वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ और आज जो है टंकी पे भी जो किसान कल चढ़ गए, प्रशासनिक अधिकारी भी आ रहे हैं, पेच कहाँ है, बातचीत क्यों नहीं मानी जा रही?
पेच यही है जी भी प्रशासन जो है वो वार्तालाप नहीं चाहता, क्योंकि ये आज का तो आंदोलन है नहीं, डेढ़ साल से हमारा आंदोलन चल रहा है। मुख्यमंत्री महोदय को, उप मुख्यमंत्री महोदय को, डीसी साहब को, सभी जो हमारे मतलब समस्या है उससे हम अवगत करा चुके हैं, लेकिन सरकार कहीं ना कहीं किसानों से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। जो पिछले चार दिनों से प्रशासन ने जबरन कब्जा कार्रवाई शुरू की, जबरन हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज तक हिंदुस्तान में ये कानून नहीं है भी कोई चीज़ आप पैसे दे, दे बगैर कब्जे में ले सकते हो। अवार्ड भी नहीं उठाए है, स्ट्रक्चर के अवार्ड तो इन्होंने अभी तक बनाए ही नहीं। जिन लोगों की खेतों में ढाणियाँ हैं, ट्यूबवेल है, उनके पैसे आए नहीं। किसान कहाँ अपना मकान लेगा, कहाँ अपनी ज़मीन लेगा? बगैर मुआवजा, बगैर अवार्ड दिए ये जाति कर रहे थे। हम 400 किसान थे, 2000 मौजूद जो गन के साथ police action force, rapid force के जवान थे, हम 400 किसान उनका कभी मुकाबला नहीं कर सकते। सर फुड़ाने हैं तो वो अलग बात है। हमने विरोध किया, लेकिन प्रशासन ने भी चलो नरमाई दिखाई। तो फिर हमने एक मीटिंग की जोगेवाड़ा गांव में, तो उस किसानों ने ये निश्चय किया भी अगर हम वहाँ जाएंगे तो फिर हमारे को लट्ठों से मारेंगे, अगर हम रोड रोकेंगे तो उससे राहगीर परेशान होंगे और फिर पुलिस बल प्रयोग करेगी। एक, एक कंपनी उन्होंने हमारे ऊपर फिर थोप देनी थी। तो ये शांतिपूर्वक तीन जो किसान है वो किसी दूसरे को तकलीफ दिए बगैर अपनी जान जोखिम में डाल के कल साढ़े बारह बजे से टंकी पे बैठे हैं भी इन किसानों को इनका हक मिले। हम भीख नहीं मांग रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं। हमारे बाप दादाओं की ज़मीन है, प्रशासन ने इस तरीके से कब्जा लिया है हमारे से भी हमने कोई सरकार की ज़मीन दबा रखी थी। ये मैटर है जी।
जी, तो मुआवजा क्या मांगे जो प्रशासनिक अधिकारियों के सामने रखी गई हैं, क्या आश्वासन दिया गया है, इस बात पे किसान राजी हैं?
हम तो प्रशासन से तो यही चाहते हैं भी जो निन्यानवे परसेंट बात है वो प्रशासन अपने स्तर पर हल कर सकता है। रही जो लैंड के मुआवजे की बात, वो तो चीफ मिनिस्टर के लेवल की बात है, वो हम प्रशासन को नहीं थोपना चाहते।
सरकार के
वो हम चीफ मिनिस्टर साहब से मिलेंगे, वो हमारा अलग मैटर है। लेकिन जो यहाँ की मांगे हैं, जो वाटर कोर्सेज ढाए गए हैं, हमने लेटर दिखाया था, वो एक स्टे होता है सिंचाई विभाग के एसी साहब का, उसमें उन्होंने स्पष्ट रूप से लिख रखा है भी अगर एनएचआई कब्जा लेगी तो किसान के खेत में जो वाटर कोर्सेज है वो यथास्थिति बनाए रखनी होगी, ताकि जो बाकी दोनों टुकड़ों में हमारी ज़मीन है उसको कोई सिंचाई में या आने जाने रास्ते में दिक्कत ना आए। प्रशासन ने ये हमारी बातें नहीं मानी, बाग भी उजाड़े गए, खेत भी उजाड़े गए और पूरा जो 40 किलोमीटर एरिया था उसको पूरे का पूरा कब्जा किया गया। 20 किलोमीटर एरिया में हम काम चला सकते थे, 20 किलोमीटर छोड़ सकते थे, क्योंकि अगर आज से हमारे को 15 दिन पहले ये कार्रवाई कर लेते तो किसान का बीज डीएपी लाइनों में लग लग के डीएपी लिए जी, वो तो उस ज़मीन में हम नहीं डालते। अब ये कह रहे हैं भी हमने ज़मीन एक्वायर कर ली, तो हमने पैसे ही नहीं उठाए, आपने एक्वायर तो कर ली, किसान के खाते में तो पैसे नहीं डाले आपने, पैसे नहीं डाले जी।
नहीं डाले पैसा, जी, और बिना पैसे डाले ही जो है ये सारे ये तो ये कितने कितने गांव की ज़मीन है, कितनी ज़मीन है, कितने किसान प्रभावित हैं?
जबरन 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 कानून का पालन। नौ, नौ गांव की ज़मीन है जी, लगभग 800-900 एकड़ ज़मीन इस हाईवे में अधिग्रहण हुई है और लगभग दस हज़ार किसान इससे प्रभावित है प्रत्यक्ष रूप से, और जो अप्रत्यक्ष रूप से भी पूरे जो गांव के लोग हैं वो भी इससे प्रभावित होंगे। अभी लोगों को इसके बारे में ज्ञान नहीं है। अभी
एसडीएम की बात से संतुष्ट हैं आप, जो बात की गई है, जो आपने मांग पढ़ करके सुनाई है, जिस बातचीत से?
एसडीएम साहब ने जो बातें कही है, एसडीएम साहब ने जो उनके पावर की बात नहीं है, वो उन्होंने स्पष्ट हमारे को पहले पहली वार्ता में कह दिया था भी जो मुआवजा आप लैंड का मुआवजे का कह रहे हो, ये मेरे बस की बात नहीं है, ये चीज ये हम जानते हैं, ये बात हम जानते हैं। लेकिन जो अन्य जो मुद्दे हैं डीसी साहब है, एसडीएम प्रशासनिक अधिकारी है, वो सुलझा सकते हैं। निन्यानवे परसेंट मुद्दे प्रशासनिक अधिकारी सुलझा सकते हैं हमारे। एक परसेंट मुद्दा वो है लैंड अवार्ड का, वो हम प्रशासन पर नहीं कह रहे भी आप उसको करो।
धन्यवाद। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए, किसानों का धरना चल रहा है। मैं आपको इस वक्त डबवाली का जो जलघर है उसकी तस्वीर दिखा रहा हूँ। ऊपर टंकी पे जो किसान है और नीचे किसानों के साथ जो है दूसरे जो इनके जो किसान जो आसपास के जो लोग हैं गांव के जो प्रभावित हो रहे हैं इस हाईवे को लेकर के, वो भी यहाँ पे धरना दिया हुआ है और प्रदर्शन कर रहे हैं। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम इन किसानों की आवाज़ है वो सरकार तक जरूर पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया।